अगर आप ऑस्ट्रेलिया से एमबीबीएस करना चाहते हैं और आप जानना चाहते हैं कि इसकी क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, एप्लीकेशन की कौन कौन सी डेडलाइंस हैं और किस तरह से इसका प्रोसीजर है, तो इस वीडियो को लाजमी देखिएगा। मेरा नाम है जुनैद सुहेल और मेरे साथ मौजूद है mister Azeem Qasim and welcome you all to Edify Group of Companies. अस्सलामुअलैकुम, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आज की इस वीडियो में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और आज की ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर है जिसका नाम है ऑस्ट्रेलिया में एमबीबीएस। ऑस्ट्रेलिया में एमबीबीएस कितनी टाइप्स का है और इसकी क्या क्या इनटेक्स हैं, एप्लीकेशन का क्या प्रोसीजर है, वीज़ा रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, वो सब कुछ आपको हम इस वीडियो में बताएंगे और आपको इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। जी तो जैसा सबसे पहले तो ये बताइएगा कि MBBS IN AUSTRALIA जो है उसकी कौन कौन सी टाइप्स हैं और उसका जेनेरिक जो इंट्रोडक्शन है वो क्या है?
जुनैद, जैसा हमने प्रीवियसली एक वीडियो अपलोड की थी MBBS IN CANADA की, <clears throat> एमबीबीएस जो कनाडा है वहाँ पर ऑफ़र हो रहा है एज ए एमडी। उसके लिए आपको चाहिए होती है बैचलर्स की डिग्री। तो सिर्फ एक यूनिवर्सिटी है जो आपको पूरा एमबीबीएस का कोर्स करवाती है, बाकी तमाम यूनिवर्सिटीज़ आपको एमडी ऑफ़र करती हैं।
हम्म
ऑस्ट्रेलिया में थोड़ा सा कह लें कि आप ब्लेंडेड लर्निंग कह लें या आप मिक्स कल्चर कह लें, वहाँ पर वहाँ पर तीन तरह से जो है ना वो एमबीबीएस ऑफ़र हो रहा है। एक तो बीइंग अ कॉमनवेल्थ कंट्री, चूँकि ऑस्ट्रेलिया भी कॉमनवेल्थ कंट्री है, पाकिस्तान भी कॉमनवेल्थ कंट्री है, यूके को हम फॉलो करते हैं, तो एक तो वहाँ पे वो टिपिकल जो हमारा एमबीबीएस है जिसे हम bachelors in medicine and bachelors in surgery जो हमारा पाकिस्तान में ऑफ़र होता है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया में वो छः साल का है, सिक्स ईयर्स का है एमबीबीएस। कुछ यूनिवर्सिटीज़ एमबीबीएस ऑफ़र कर रही हैं जो कि सिक्स ईयर्स का है, और कुछ यूनिवर्सिटीज़ वहाँ पे एमडी ऑफ़र कर रही हैं, स्टैंड्स फॉर जिसको हम कहते हैं डॉक्टर ऑफ मेडिसिन, वो तीन से चार साल का है।
मेडिसिन।
और कुछ यूनिवर्सिटीज़ वहाँ पर ज्वाइंट कोर्स ऑफ़र कर रही हैं bachelors in clinical science slash MD, जो कि पहले आपको डिग्री करवाते हैं बैचलर्स की, फिर आपका एमडी ऑफ़र करते हैं। कुछ यूनिवर्सिटीज़ जो है वो ज्वाइंट कोर्स ऑफ़र करती हैं जो कि सात साल का भी है, छः साल का भी है। कुछ यूनिवर्सिटीज़ सिंपल एमडी ऑफ़र करती हैं जो जो कि तीन से चार साल का है, और कुछ यूनिवर्सिटी जो है ना वो एमबीबीएस ऑफ़र करती हैं जो कि छः साल का एमबीबीएस है।
हम्म
तो इसका जो एग्ज़िट पॉइंट है, तीनों डिग्रीज़ का जो फ़र्क है वो इतना ख़ास फ़र्क नहीं है, डिपेंड करता है कि आप कौन से रूट से आ रहे हैं। तो जब आप एग्ज़िट होंगे डिग्री लेके, बेशक आपने एमबीबीएस किया, आपने एमडी किया, या आपने bachelors in clinical science slash MD किया है, एग्ज़िट पॉइंट के ऊपर यानी कि जब आपकी डिग्री कंप्लीट होगी तो आप डॉक्टर ही होंगे, यानी कि आप सर्जरी भी कर सकेंगे और आप जो मेडिसिन के डॉक्टर हैं वो भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं।
अजीम साहब, एंट्री रिक्वायरमेंट्स की जहाँ तक बात है वो कौन कौन सी ऐसी मेन जो रिक्वायरमेंट है ऑस्ट्रेलिया के अंदर एमबीबीएस की, उस बारे में ज़रा हमारे व्यूअर्स को गाइड कीजिएगा।
जुनैद, जैसे मैंने बताया आपको कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो MBBS है वो तीन तरह से ऑफ़र हो रहा है, MD और MBBS और bachelors in clinical science slash MD। तो रिक्वायरमेंट थोड़ी सी डिफरेंट है। जैसे कि जो एक हमारा कॉमन MBBS है, bachelors in medicine and bachelors in surgery, जैसे यूके में ऑफ़र हो रहा है, पाकिस्तान में ऑफ़र हो रहा है, उसकी जो रिक्वायरमेंट है वो आपका हाई स्कूल है। जो कि अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में चूँकि जो हाई स्कूल है वो इक्विवेलेंट होता है ईयर ट्वेल्व के, जबकि जो ए लेवल्स है वो होता है इक्विवेलेंट तेरह साल के। उसकी जो रिक्वायरमेंट है वो ए लेवल्स। अगर आपका बैकग्राउंड है अपने जो पाकिस्तान का या इंडियन बैकग्राउंड है आपका, अगर आपके बोर्ड के अगर आपके पास डिग्री है, यानी कि एफएससी है आपके पास, प्री मेडिकल आपके पास डिग्री है, तो उसके लिए आपको एक साल का फाउंडेशन ईयर करना पड़ता है। फाउंडेशन ईयर करने के बाद आपका जो है वो MBBS स्टार्ट होगा और उस फाउंडेशन ईयर के लिए भी आपको 80-85% मार्क्स चाहिए।
हम्म।
अलॉन्ग विद that आपको six point five seven IELTS चाहिए, seven IELTS with no band less than six point five चाहिए आपको। और अगर हम बात करें इसके साथ साथ बल्कि जो कि टेस्ट की रिक्वायरमेंट्स हैं, जैसे हमने देखा था कि कनाडा के अंदर भी एम कैट की रिक्वायरमेंट थी, कैस्पर टेस्ट की रिक्वायरमेंट थी, उसी तरह ऑस्ट्रेलिया के अंदर एक तीन चार टेस्ट हैं, उनमें से आपको एक दे सकती हैं और कुछ यूनिवर्सिटीज़ वो दो भी टेस्ट रिक्वायर करती हैं कि आपने दोनों जो है ना वो प्रोवाइड करने हैं। उसमें एक यू कैट टेस्ट है, you cat A N Z उसका पूरा नाम है, university clinical aptitude test for Australia and New Zealand, आप इसमें अपीयर हो सकते हैं। एक टेस्ट है GAMSAT, G A M S A T, graduate Australian medical schools admission test, ये भी आप दे सकते हैं। और एक आपका है एम कैट जो कि यू एस ए ऑफ़र करता है, North American medical college admission test, ये भी आप कर सकते हैं। इन तीनों में से आपने एक टेस्ट करना है और इसके साथ आपने आई सैट करना है। ये सैट वो नहीं है जो हम नॉर्मली करते हैं, ये आई सैट है, इंटरनेशनल स्टूडेंट एडमिशन टेस्ट। ये चारों टेस्ट में से आपने कुछ यूनिवर्सिटीज़ दो रिक्वायर्ड करती हैं, कोई एक करती है, तो वो वेरी करता है यूनिवर्सिटी की रिक्वायरमेंट्स के। अब हम आ जाते हैं जो कि वहाँ पे एमडी ऑफ़र हो रहा है, एमडी और बैचलर्स इन जो क्लिनिकल है उसके साथ एमडी ऑफ़र हो रहा है, उसकी जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि आपके पास कोई बैचलर्स की डिग्री होनी चाहिए। जैसे यूनिवर्सिटी ऑफ क्वींसलैंड है वो भी एमडी ऑफ़र कर रही है। इसी तरह और काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो सिर्फ एमडी ही ऑफ़र करती है, जैसे यूनिवर्सिटी ऑफ वॉलंगोंग है वो भी एमडी ऑफ़र करती है। तो जो यूनिवर्सिटीज़ सिंपल एमडी ऑफ़र कर रही हैं उसके लिए आपको बैचलर्स की डिग्री चाहिए। आफ्टर योर हाई स्कूल आपके पास कोई डिग्री हो बैचलर्स की बायोलॉजी के अंदर, एनाटॉमी के अंदर, या कोई भी ऐसी जो कि आप कह लें कि लिंक्ड हो MBBS के साथ, वो आपको डिग्री चाहिए बैचलर्स की, और उसके बाद आप एमडी में एडमिशन ले सकते हैं। और जो एडिशनल रिक्वायरमेंट्स हैं आइल्ट्स की और जो टेस्ट है, जैसे एम कैट है, आई सेट है, ये वहीं पे स्टैंड करेंगी, वो आपने प्रोवाइड करनी है। और जो आपकी आइल्स है वो भी आपको सेवन चाहिए, six point five each module चाहिए। और जो बाकी जो आपके जो ग्रेड्स की रिक्वायरमेंट है, they required eighty five percent plus grades चाहिए आपको।
ये तो अजीम साहब, ये तो काफ़ी सारे रिक्वायरमेंट्स हो गई एमडी की। अच्छा, रिक्वायरमेंट्स के साथ जो एक मेन टॉपिक और क्वेश्चन जो बच्चे बहुत ज़्यादा हमसे पूछते हैं कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर बेसिकली कितनी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो एमडी या एमबीबीएस ऑफर कर रही हैं और उनके क्या उनका क्या प्रोसीजर है?
जुनेद, टोटल जो है वहाँ पे वैसे ऑस्ट्रेलिया के अंदर थर्टी फोर यूनिवर्सिटीज़ हैं ओवरऑल।
हम्म हम्म।
उसमें से जो बीस यूनिवर्सिटीज़ हैं वो जो है ना ऑफ़र कर रही हैं एम बी बी एस या आप एम डी कह लें, जैसे ए एन यू है, ऑस्ट्रेलियन नेशनल यूनिवर्सिटी है, सिडनी यूनिवर्सिटी है, university of New South Wales है, वॉलंगोंग है। इसी तरह टोटल जो है वो मैक्वायर है, मोनाश है, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया है। टोटल जो है वहाँ पर ट्वेंटी यूनिवर्सिटी जो है ना वो ये कोर्स ऑफर करती हैं मेडिसिन का। और वेरी करता है यूनिवर्सिटी टू यूनिवर्सिटी के वो एमडी कर रही हैं, एमबीबीएस कर रही हैं, कौन सा कर रही हैं। और ज़्यादातर, अच्छा एक चीज़ और जो कि मैंने ख़ुद भी नोट किया है कि प्रीवियसली ऑस्ट्रेलिया जो है वो एमबीबीएस ऑफ़र कर रहा था, जो कि टिपिकल हमारा यूके का और पाकिस्तान का एक सेटअप है। लेकिन अब वहाँ पर सिर्फ तीन से चार यूनिवर्सिटीज़ रह गई हैं जो एमबीबीएस ऑफ़र कर रही हैं, बाकी तमाम यूनिवर्सिटी जो हैं वो एमडी पे शिफ्ट हो गई हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो कंट्रीज़ हैं वो फॉलो करते हैं यूएसए को, कनाडा को, तो इसलिए जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं वो एमडी पे ऑफ़र हो गई हैं। ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ के लिए जो है ना आपको बैचलर्स की डिग्री चाहिए होती है।
तो अजीम साहब, इनकी इन यूनिवर्सिटीज़ की की डेट्स, एप्लीकेशन प्रोसीजर और किस तरह से इनका हमने एप्लीकेशन अपनी फ़ाइल करनी है, इनकी कौन कौन सी इनटेक्स हैं और की डेट्स क्या हैं उनकी?
जुनेद, वैसे तो ये जो बीस यूनिवर्सिटीज़ हैं इसमें से कुछ यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं जो ख़ुद भी एप्लीकेशन ले रही हैं डायरेक्टली। आप जाके उनके पोर्टल पे एक उनका वो आपको पोर्टल क्रिएट करना पड़ता है, उसके बाद आप वहाँ पे एप्लीकेशन लॉगिन कर सकते हैं। कुछ यूनिवर्सिटी जो हैं, ज़्यादातर जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो एक एप्लीकेशन सिस्टम है, that is U A C, university admission centre. यहाँ पे जाके आपने जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, ज़्यादातर यूनिवर्सिटी जो है ना वो इसके थ्रू जो है ना वो एप्लीकेशन एक्सेप्ट कर रही हैं। आप यू ए सी पे जाके अपना अकाउंट क्रिएट करते हैं, वहाँ पे आप एप्लीकेशन लॉगिन करते हैं और वो आपने यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करनी है अपनी, उसके बाद वो एप्लीकेशन जो है ना वो यूनिवर्सिटी को चली जाएगी। और आ, कुछ यूनिवर्सिटीज़ ख़ुद भी एप्लीकेशन ले रही हैं। तो जो इसकी डेट्स हैं, जो कहते हैं डेडलाइंस हैं, ऑलमोस्ट अप्रैल एंड और मई में जो है ना वो ये जो यूनिवर्सिटी एडमिशन ये क्या नाम उसका सेंटर है, इसकी एप्लीकेशंस ओपन ओपन होती हैं and it takes around six to seven years seven month sorry आपकी जो एप्लीकेशन जो कंप्लीट होती है स्टेप बाय स्टेप आपने डॉक्यूमेंट्स देने हैं, फिर आपने टेस्ट प्रोवाइड करना है, फिर आपने अपने आइल्स का रिजल्ट देना है, एम कैट का रिजल्ट देना है, तो छः से सात माह लगते हैं आपके। इसमें दो एडमिशन लिस्ट लगती हैं, उसके बाद आपका जो है ना वो एडमिशन कंफर्म होता है।
अजीम साहब, जहाँ तक बात है डिग्री की कॉस्ट की, तो डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ की डिफरेंट डिफरेंट कॉस्ट है, तो एवरेज कॉस्ट क्या है एमबीबीएस और MD IN AUSTRALIA की?
जुनेद, जो आप कह लें कि ऑस्ट्रेलिया की जो स्टडी है, <clears throat> हमने प्रीवियसली भी देखा, हमारा सीज़न भी चल रहा है स्टडी इन ऑस्ट्रेलिया का, इसकी जो स्टडी है वो काफ़ी एक्सपेंसिव है, जैसे कि यूएसए में भी है। और जो मेडिसिन की डिग्री है, स्टडी है, ये वैसे भी एक्सपेंसिव होती है पूरी दुनिया में, क्योंकि इसके अंदर बॉडीज़ इन्वॉल्व होती हैं, वो बड़ी मुश्किल से मिलती हैं, गवर्नमेंट की रेगुलेशंस हैं। तो चूँकि जो ऑस्ट्रेलिया की जो अपने वहाँ पे सिटीज़न है, पीआर होल्डर्स हैं, उनके लिए तो काफ़ी आसान है, उनके लिए काफ़ी कह लें कि वो सस्ता कह लें आप MBBS है। लेकिन जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं उनके लिए फ़ीस काफ़ी ज़्यादा है। जो सबसे कम फ़ीस है वो जेम्स कुक यूनिवर्सिटी की है, that is fifty seven thousand Australian dollar.
हम्म
<clears throat> एक साल की फ़ीस है ये fifty seven thousand Australian dollar, ये तकरीबन कोई पाकिस्तानी अस्सी लाख रुपया बनता है। ये आपकी साल की फ़ीस है और इंडियन तकरीबन कोई चालीस लाख रुपया बनता है।
हम्म
इसी तरह ये फ़ीस जाती है तकरीबन एटी सेवन तक।
हम्म
जैसे यूनिवर्सिटी ऑफ क्वींसलैंड है उसकी एटी सेवन फ़ीस है, ऑस्ट्रेलिया नेशनल यूनिवर्सिटी की सेवेंटी टू फ़ीस है। ये पर एनम फ़ीस बता रहा हूँ मैं आपको। इसके अंदर आपका हॉस्टल मेस इंक्लूड नहीं है, इसके अंदर आपका जो बाकी एक्सपेंसेस आने हैं वहाँ पे वो इंक्लूड नहीं है। दिस इज़ जैसे लैब की कॉस्ट है वहाँ पर, आपके स्केचेस की कॉस्ट है, आ, कोई भी एडिशनल कॉस्ट अगर आपको आती है तो आपको बेयर करनी पड़ेगी। This is only your tuition fees cost starting from eighty lakhs per annum, अस्सी लाख रुपए पाकिस्तान से स्टार्ट होती है। अगर छः साल का हो तो आप उसको छः से मल्टीप्लाई कर लें। अगर आप एमडी में जा रहे हैं तो उसके लिए आपको बैचलर्स की डिग्री चाहिए तो आप इसको चार से मल्टीप्लाई कर लें।
हम्म।
तो SCHOLARSHIPS ऑफ़र होती हैं, लेकिन बहुत मुश्किल है क्योंकि एंट्री रिक्वायरमेंट्स बहुत ज़्यादा हैं और प्लस टेस्ट की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, जैसे एम कैट है और उसके अलावा आई सेट है, तो स्कॉलरशिप लेना बहुत मुश्किल है।
इन सब जहाँ तक बात है इनके वीज़ा प्रोसेस की, तो जितना डिटेल आपने बताया इनका सारा प्रोसेस है यहाँ पे एडमिशन लेने का, तो क्या वीज़ा प्रोसेस भी इतना ही डिफ़िकल्ट है या उसके अंदर इससे थोड़ी सी ज़्यादा आसानी है वीज़ा प्रोसेस, अगर हम बात करें सिर्फ वीज़ा प्रोसीजर की?
जुनेद, जहाँ तक वीज़ा प्रोसीजर की बात है, once you got the admission, जब आपका एडमिशन आ गया, छः से सात माह का प्रोसीजर आपने कंप्लीट किया, उसके बाद आपका एडमिशन आ गया, उसके बाद आपको जैसे हमने वीडियो अपलोड की हुई है, जी टी ई पास करनी पड़ती है, एक जेन्युइन टेम्प्रेरी एंट्रेंट, उसके लिए आपको फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स देने पड़ते हैं, कौन आपको स्पॉन्सर कर रहा है, कैसे वो स्पॉन्सर करेगा, उसकी इनकम कितनी है, वो सारा आप अप्रूव करने के बाद फिर हम ऑनलाइन इसका एप्लीके वीज़ा लॉगिन करते हैं।
हम्म।
उसके लिए आपको बायोमेट्रिक करवानी पड़ती है, इंश्योरेंस लेनी पड़ती है, और आपको जितने भी आपके रिमेनिंग वहाँ पे, जैसे आपकी साल की फ़ीस साठ हज़ार रुपये है, तो आप अगर हाफ़ यहाँ से पे कर देंगे, हाफ़ आपको शो करनी पड़ेगी बैंक स्टेटमेंट के अंदर, प्लस आपको वहाँ पर लिविंग एक्सपेंस शो करने पड़ेंगे बैंक स्टेटमेंट में, और फिर आप जो है ना वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। फिर उसके बायोमेट्रिक होंगे और मेडिकल होगा और ई वीज़ा होता है इसका, ऑनलाइन वीज़ा आता है इसका, फिर आप ट्रैवल कर सकते हैं ऑस्ट्रेलिया के लिए।
साहब, मेरा ये ख्याल है कि आपने काफ़ी सारी डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन इस बारे में दी है, लेकिन आ, कुछ एडिशनल जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो भी इसके अंदर कहीं पे फॉल करती हैं, तो हमारे व्यूअर्स को उनके बारे में भी बताइएगा।
एडिशनल रिक्वायरमेंट जुनैद, इसमें सबसे पहले तो एक इंटरव्यू की रिक्वायरमेंट है जो एडिशनल है। जब आपने एडमिशन अप्लाई करना है अपना, आपने सारी रिक्वायरमेंट्स पूरी कर ली, आपने हाई स्कूल भी दे दिया अपना, ए लेवल्स दे दिया आपने, या आपने इंटरमीडिएट दे दिया अपना, आपने आईएल्ट्स भी दे दिया अपना, आपने अपना जो टेस्ट है एम कैट का वो भी दे दिया, या आपने यू कैट का टेस्ट दे दिया, या आपने आई सैट दे दिया। टेस्ट देने के बाद एक आपका इंटरव्यू होगा और ये सारा कुछ देने के बाद जो एडमिशन है वो आपका सब्जेक्ट टू कह लें कि आप जो एडमिशन कमेटी है, जो मेरिट लिस्ट लगनी है वो फिर भी डिसाइड उन्होंने ही करनी है, क्योंकि एप्लीकेशन उनके पास सिर्फ पाकिस्तान से नहीं, इंडिया से नहीं, और भी कंट्री से एप्लीकेशन आ रही होती हैं।
हम्म।
तो जैसे मैंने बताया था कनाडा वाली वीडियो के अंदर कि इन कंट्रीज़ के पास जो इंटरनेशनल कोटा होता है MBBS के लिए बहुत छोटा होता है, यानी कि हर यूनिवर्सिटीज़ के पास कोई चार से पाँच सीट्स होती हैं MBBS की जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को देनी होती है उन्होंने। तो इसलिए जो कहते हैं एडमिशन है वो काफ़ी कंपेटिटिव होता है और इंटरव्यू के लिए आपको तैयार रहना चाहिए। और आपकी जो जितने भी आपके टेस्ट हैं, एम कैट का है या आपका ये जो यू कैट का टेस्ट है या आई सैट का टेस्ट है, इसके लिए जो पासिंग मार्क्स हैं, सिर्फ पासिंग मार्क्स नहीं बल्कि आपको एक अच्छी परसेंटेज के साथ जो है ना वो अप्लाई करना चाहिए। और आपकी प्लस जो उसके इंटरमीडिएट के एफएससी के या अगर आपके पास ए लेवल है उसमें आपके 90 परसेंट मार्क्स होने चाहिए। ये मैं समझता हूँ कि एडिशनल रिक्वायरमेंट है वहाँ पे।
हम्म। जी तो व्यूअर्स, ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने आपको बताया कि MBBS Australia के अंदर आप किस तरह से उसके अंदर एडमिशन ले सकते हैं, एप्लीकेशन की क्या क्या डेडलाइंस हैं, वीज़ा प्रोसेस किस तरह से है और आपको कौन कौन सी जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो फुलफिल करके आप सेफली और सिक्योरली आप वीज़ा अपना सिक्योर कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है, इसे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और आखिरी चीज़ जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा वो ये, अगर आप study in abroad Australia, America, Canada कहीं पे भी जाना चाहते हैं तो Edify Group of Companies जो है वो आपको सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है। हम पूरे पाकिस्तान के साथ ऑनलाइन काम कर रहे हैं। तो अगर आपकी कोई एप्लीकेशन रहती है जहाँ जो अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो टाइमली अपना प्रोसेस शुरू करवा दीजिएगा। Thank you so much for watching our video. अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़।